नमस्कार सभी को, मैं हूँ आर्किटेक्ट नवीश शर्मा एंड गुड़गांव में प्रैक्टिस करता हूँ। ये जो वीडियो बना रहा हूँ मैं अभी, जो STILT प्लस फोर फ्लोर्स का जो डिसीजन आया है कि ओपन हो गया है कुछ राइडर्स के साथ में, उसके एक फैक्टर के ऊपर ये वीडियो बना रहा हूँ बेसिक नॉलेज शेयरिंग के लिए लोगों को। लोगों को ये परेशानी आ रही है जानने में कि उनकी जो लेआउट है जो कॉलोनी का, वो 18 PPPP है या साढ़े तेरह PPPP है। इन दोनों में फ़र्क ये है कि आपका अगर कॉलोनाइजर ने सैंक्शन कराया हुआ है लेआउट डीटीसीपी से और वो 18 PPP यानी पर्सन पर प्लॉट के अनुसार सैंक्शन हुआ है, तो आप वहाँ बेसमेंट, पार्किंग और चार फ्लोर्स बेझिझक बना सकते हैं विदाउट एनी एनओसी। अगर साढ़े तेरह पर PPPP आपका लेआउट है तो आप लोगों को एनओसी लेनी पड़ेगी और अलग-अलग जो राइडर्स हैं सब जानते वो हैं। तो जिन लोगों की कॉलोनीज में, जिन लोगों ने दीनदयाल के या फिर रेगुलर कॉलोनीज में प्लॉट्स लिए हुए हैं, वो ये जानना चाहते हैं कि 18 PPPP है उनका लेआउट या फिर दूसरा है, तो इसको जानकारी कैसे इसकी मिले, इसके लिए मैंने ये वीडियो बनाई है। आ, मैं आपको सीधा स्क्रीन पे लेकर के चलता हूँ कि आप इस चीज़ को कैसे गूगल पे जाकर के खुद से मालूम कर सकते हैं कि आपकी जो कॉलोनी है, जो उसका जो लेआउट है वो कितना PPP पे हुआ है। तो स्क्रीन पे चलते हैं। आपको क्या करना है इसको जानने के लिए, आप स्टार्ट गूगल आप ओपन करते हैं अपना। गूगल पे आपको सबसे पहले लिखना है हरियाणा रेरा, तो H R E R A HRERA आप लिखेंगे तो आपके सामने ये सबसे पहले हरेरा की जो साइट है, Haryana real estate regularity regulatory authority, ये ओपन हो जाता है। इसमें आप या तो ओपन करके इसको सीधा जा सकते हैं, नहीं तो यहाँ पे आप देखेंगे सीधा यहाँ पे लिखा आ जाएगा रजिस्टर्ड प्रोजेक्ट्स, आपको सीधा इसी पे क्लिक करना है। तो आपके सामने एक जो नई टैब खुलेगी उसमें यहाँ पर सर्च बार है, नीचे काफ़ी सारे प्रोजेक्ट्स ऑलरेडी यहाँ पर मेंशन है। आपका जो भी प्रोजेक्ट है, फॉर एन एग्जांपल जैसे मैं आपको बताता हूँ कि मुझे देखना है कि आर ओ एफ सेक्टर 95 में मुझे मालूम करना है दीनदयाल है कि उनकी 18 PPP है या नहीं है, तो मैं आर ओ एफ 95 यहाँ पे लिखूंगा तो मेरे सामने 571 नंबर सीरियल जो है ये ओपन हो जाएगा। इसमें मुझे जाना है details of projects form A to H, तो आप इस पर क्लिक करेंगे तो एक नई स्क्रीन ओपन होगी जिसमें सारा डाटा आ जाएगा आपके पास, जो ऑनर है, उनकी जो फोटोग्राफ्स है, उनकी जो डिटेल्स है वो सब आएंगी। इस स्क्रीन पे आपको सबसे नीचे जाना है स्क्रॉल करके। जब लास्ट में आप पहुंचेंगे स्क्रॉल करके तो आपके सामने ये वाला एक एरिया आ जाएगा जिसमें लिखा होगा कि लिस्ट ऑफ अपलोडेड डॉक्यूमेंट्स। अब यहाँ पे आप देखेंगे सीरियल नंबर काफ़ी ज़्यादा है, अलग-अलग चीज़ें इन्होंने यहाँ पे व्यू डॉक्यूमेंट्स में आपको मिल जाती है। इसमें आपको ढूंढना है लेटेस्ट लेआउट प्लान। तो आप ये देखेंगे थर्ड नंबर पे इसमें लिखा हुआ in place plotted colony the latest layout plan. आप यहाँ पर व्यू डॉक्यूमेंट क्लिक करेंगे तो स्क्रीन पर जो सैंक्शन लेआउट है जो डीटीसीपी से आर ओ एफ ने 95 सेक्टर में जो उनकी दीनदयाल है उन्होंने सेंक्शन कराया है, वो पूरा इनके पास लेआउट आपके पास ओपन हो जाएगा। इधर आप इनका जो चार्ट है यहाँ जूम करके इसमें देख सकते हैं कि इन्होंने PPP क्या लिया हुआ है। इधर आप देखें एरिया स्टेटमेंट में नीचे आएँगे, सीधा डेंसिटी वाली चीज़ आपको ढूंढनी है कि जहाँ पे डेंसिटी लिखा हो, पॉपुलेशन या डेंसिटी। तो यहाँ पे देखेंगे टोटल पॉपुलेशन पर्सन तो यहाँ पर है 3042, इसके जस्ट ऊपर जो 18 है ये है ऑक्यूपेंसी पर ड्वेलिंग प्लॉट, ये ही PPP है यानी पर्सन पर प्लॉट। यहाँ पर 18 है, इसका मतलब ये है कि ये जो आरओएफ का प्रोजेक्ट है ये सेंक्शनड है 18 PPP पे। तो जिन लोगों के जो प्लॉट्स इसके अंदर हैं वो पार्किंग प्लस चार बेसमेंट बना सकते हैं, चाहे 9 मीटर पे ही बेशक क्यों ना हो आपका जो प्लॉट है, इनको अलाउड है। यहाँ से हमें ये जानकारी मिलती है। आप दोबारा आप एक और एग्जांपल ले सकते हैं, वापस यहाँ पे जाएँगे, लेट से आपको सेंट्रल पार्क फ्लावर वैली देखना है, या फिर चलिए एक और देखते हैं मैप्सको का हम देखते हैं जो सेक्टर 78 में है। तो यहाँ पे मैं लिखता हूँ मैप्सको, मैप्सको 78, ये देखिए सामने आ गया। 78 लिखूंगा तो ये पूरा मेरे पास ये सामने आ जाएगा। तो मैप्सको 78 मैं ओपन करता हूँ, यहाँ पर form H H A to H, नीचे जाता हूँ लास्ट में मेरे पास वही शेड्यूल आ जाता है। यहाँ जाकर के सबसे पहले यह है एक कॉपी ऑफ अप्रूव्ड प्लान, ये पहले नंबर पे हमें दिख गया। हम इस पर क्लिक करते हैं तो इनका यहाँ पर एरर है, इसको क्लोज करते हैं, देखते हैं और दूसरा आगे क्या है। यहाँ आठवें नंबर पे इन्होंने डाला हुआ the latest layout plan. Click करते हैं, अगेन लेआउट ओपन हो जाता है। लेआउट में फिर आप जूम करके इसको यहाँ चार्ट पर लेकर के आते हैं जहाँ पर डेंसिटी मेंशन होगी। आगे चलते हैं, ये आप यहाँ पे प्लॉट भी आप देख सकते हैं, आपको अपने यहाँ पे प्लॉट परचेज किया तो आपको वो भी दिख जाएगा आपका प्लॉट क्या है, उसकी डायमेंशंस वगैरह क्या है। तो यहाँ पर जब हम आते हैं तो यहाँ पर हमें दिखता है कि इन्होंने जो है नीचे चलते हैं टोटल डेंसिटी, डेंसिटी कैलकुलेशन। तो टोटल डेंसिटी इनके पास जो है वो पर्सन पर प्लॉट साढ़े तेरह है, यानी मैप्सको के 78 सेक्टर का जो इनका प्रोजेक्ट है वहाँ पर PPP साढ़े तेरह है, 9 मीटर के रोड है, तो आप कभी भी यहाँ पर पार्किंग प्लस चार नहीं बना सकते, वो बात खत्म हो जाती है। तो यहाँ से आपको मालूम चल जाता है आपके प्रोजेक्ट में PPP कितना है। आप लोग अभी इसमें विचार में होंगे या फिर अभी परचेज करना चाह रहे होंगे या फिर कुछ होगा, तो आप इस चीज़ को मालूम कर सकते हैं कि PPP कितना हमारे को यहाँ पर मिल रहा है। तो ये हो गया। अब और भी किसी प्रोजेक्ट को आपको देखना है, जैसे लेट से सेंट्रल पार्क हम फ्लावर वैली को देखते हैं, तो सेंट्रल पार्क फ्लावर वैली आप यहाँ लिखेंगे, सेंट्रल पार्क फ्लावर वैली, तो ये हमारे पास आ जाएंगे। देखिए यहाँ पर जो है मेरे पास सेंट्रल पार्क फॉर ये गुड़गांव में आ गया मेरे पास। आप इधर क्लिक करेंगे इसको तो फिर अगेन वही चार्ट आ गया। लास्ट में आप जाकर के पहुँचेंगे तो अगेन ये शेड्यूल आ जाता है मेरे पास। इसमें हमारे पास सेकंड नंबर पे आप देख सकते हैं एक copy of approved site plan, click करेंगे अगेन लेआउट ओपन हो जाएगा। इसी में जाकर के आप इस चीज़ को मालूम कर सकते हैं कि कहाँ पे लिखा हुआ है, ये पूरा चार्ट आ जाता है। तो इस तरीके से आप किसी भी प्रोजेक्ट को जाकर के यहाँ पे ढूंढ सकते हैं, ढूंढ करके आप अपना PPP चेक कर सकते हैं। उसी के अनुसार अगर कोई प्लॉट लेने का प्रोग्राम है आपका या फिर ऑलरेडी प्लॉट है तो आप यहाँ से अपना मालूम कर सकते हैं कि 18 PPP है या फिर साढ़े तेरह पीपी है। तो आशा करता हूँ इस इस चीज़ से सब लोग जो ये वीडियो देख रहे हैं वो ये वाले सवाल और का उनको उत्तर मिल जाएगा कि उनका प्लॉट है जो वो कितना PPP है और उसके अनुसार वो अपने डिसीजंस ले पाएंगे, निश्चिंत हो पाएंगे अगर 18 PPP है कि वो फिर पार्किंग प्लस चार फ्लोर बना सकते हैं वहाँ पर। धन्यवाद, सिर्फ इसी के लिए ये एक छोटी सी वीडियो बनाई थी। Thank you, thank you very much.